गीजा का महान पिरामिड, जिसे खुफू के पिरामिड या चेप्स के पिरामिड के रूप में भी जाना जाता है, इतिहास में सबसे प्रतिष्ठित और स्थायी वास्तुशिल्प चमत्कारों में से एक है। मिस्र के पुराने साम्राज्य के चौथे राजवंश के दौरान लगभग 2580 टू 2560 ईसा पूर्व इसका निर्माण फिरौन खुफू की कब्र के रूप में किया गया था। पिरामिड काहिरा के पास गीजा पठार पर स्थित है और यह 3800 वर्षों से अधिक समय तक दुनिया की सबसे ऊंची मानव निर्मित संरचना थी। इसकी मूल ऊंचाई लगभग 146.6 मीटर 481 फीट थी। ग्रेट पिरामिड का निर्माण प्राचीन मिस्रवासियों की अविश्वसनीय इंजीनियरिंग और संगठनात्मक कौशल का प्रमाण है। ऐसा माना जाता है कि पिरामिड को बड़े पैमाने पर चूना पत्थर और ग्रेनाइट ब्लॉकों का उपयोग करके बनाया गया था, जिनमें से कुछ का वजन कई टन था। इन ब्लॉकों को ले जाने और रखने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली सटीक विधियां विद्वानों के बीच बहस का विषय बनी हुई है। पिरामिड के आंतरिक भाग में राजा के कक्ष और रानी के कक्ष सहित कक्षों की एक श्रृंखला शामिल है, जिन्हें फिरौन को दफनाने और उसके बाद के जीवन के अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं के लिए डिजाइन किया गया था। ग्रेट पिरामिड मूल रूप से चिकने सफेद तुरा चूना पत्थर के आवरण वाले पत्थरों से ढका हुआ था, जो सूर्य की रोशनी को प्रतिबिंबित करता था, जिससे यह शानदार ढंग से चमकता था। हालांकि इनमें से अधिकांश आवरण पत्थरों को सदियों से हटा दिया गया था और पिरामिड की मुख्य संरचना उजागर हो गई थी। ग्रेट पिरामिड का निर्माण एक विशाल कार्य था, जिसमें एक विशाल श्रम शक्ति शामिल थी, जिसमें संभवतः कुशल श्रमिक और मजदूर शामिल थे। पिरामिड की संरचना की सटीकता और संरेखण, साथ ही इसका स्थायी सांस्कृतिक महत्व दुनिया की कल्पना को आकर्षित करता है और प्राचीन मिस्रवासियों की उन्नत वास्तुकला और इंजीनियरिंग उपलब्धियों का प्रमाण बना हुआ है।